नमस्कार, I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आपसे स्टूडेंट से रिलेटेड Vastu टिप्स शेयर करने जा रहा हूँ। जो स्टूडेंट आपके घर में बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं या फिर अगर आप खुद स्टूडेंट हैं तो आपके लिए क्या उचित है, वास्तु टिप क्या हो सकता है जो कि आपके स्टडी में हेल्प कर सकता है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप इस बात को की कोशिश करें कि जब भी कोई स्टूडेंट पढ़ाई कर रहा हो तो उसका जो सर है, उसका जो फेसिंग है वो ईस्ट के तरफ में हो, पूर्व की दिशा में हो। अगर पूर्व पॉसिबल नहीं हो पा रहा है तो आप नॉर्थ की दिशा में भी फेस कर सकते हैं। सबसे अच्छा पढ़ाई की जो दिशा होती है, माँ सरस्वती की दिशा भी आप उसको मान सकते हैं, वो है वेस्ट साउथ वेस्ट। घर के वेस्ट साउथ वेस्ट की डायरेक्शन आप अपने कंपास में चेक कर सकते हैं। वो पढ़ाई लिखाई के लिहाज से बहुत अच्छा है। चाहे तो आप वहाँ पर किताबें भी रख सकते हैं। आप खुद भी अगर आप बड़े हैं और आप कुछ पढ़ाई करते हैं या फिर आप ऐसे भी नॉर्मली कुछ पढ़ते हैं, अगर आप उस दिशा में रखते हैं तो कहीं ना कहीं वो जल्दी आपको याद होता है या फिर आप उसको जल्दी समझ पाते हैं। तो बच्चों की पढ़ाई की दिशा वो बहुत अच्छी है। चाहे तो बच्चे जहाँ पर पढ़ाई कर रहे हैं उनके डेस्क के ऊपर एक लाल कपड़े के ऊपर एक श्री यंत्र रख दे, क्रिस्टल के श्री यंत्र रखे, वो भी कहीं ना कहीं उनके पढ़ाई में बूस्ट लेकर के आता है, बहुत अच्छा हेल्प करता है। इसके साथ जब भी बच्चे पढ़ाई कर रहे हो और जहाँ पर भी पढ़ाई कर रहे हो वो पूरी जगह क्लटर फ्री हो, वहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड़ भड़ाका ना हो, वो क्लीनलीनेस वहाँ पर मेंटेन रहे, इस पर आपको ध्यान देना चाहिए। साथ ही साथ जहाँ पर भी बच्चे पढ़ाई करते हैं उसके ऊपर में कोई बीम ना आ रहा हो, उसके ओवरहेड के ऊपर कोई बीम ना आ रहा हो, कोई बहुत भारी चीज़ ऐसी ना रख दी गई हो, नहीं तो उनके पढ़ाई में व्यवधान आ सकता है, ऑब्स्टिकल्स आ सकते हैं। तो इस बात पर भी आप ध्यान रखें। स्टडी टेबल जो है वो बहुत ज़्यादा बड़ा आप ना रखें, ऐसा रखें जिस पर कि वो कंफर्टेबली बैठ पाएँ और अपने सामान को रख पाएँ, बहुत ज़्यादा भी बड़ा नहीं होना चाहिए। इसके अलावा जब भी आप पढ़ाई कर रहे हैं तो इस बात को आप याद रखें कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स ना हो, बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स ना हो, क्योंकि वो कहीं ना कहीं फायर को रिप्रेजेंट करता है, वो दिमाग को क्लटर कर सकता है या फिर पढ़ाई में कंसंट्रेशन लाने में वो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो इसको आप वहाँ पर हटा के रखें। साथ ही साथ आप कोशिश करें कि वहाँ पर अगर लाइटिंग की अगर व्यवस्था हो तो ऐसी लाइटिंग हो जो कि बहुत ज़्यादा फ्लैशी ना हो, उनके आंखों में ना पड़े। वहाँ पर खिड़की हो, खिड़की होने की वजह से फ्रेश एयर उनको मिलेगा तो उनके पढ़ाई में बहुत हेल्प करता है। साथ ही साथ कभी भी अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं, पढ़ाई करके उठ रहे हैं तो किताबों को कभी भी खुला नहीं छोड़ना चाहिए। जब आप किताबों को खुला छोड़ देते हैं तो इसका मतलब ये भी माना जाता है कि आप अपनी विद्या को इस तरीके से आप नहीं देख रहे हैं कि उससे आपको विद्या ग्रहण करनी है। इंडीड आप इस तरीके से देख रहे हैं कि वो बस एक नॉर्मल किताब है, वो आपके लिए जस्ट एक नॉर्मल कागज़ है। इससे ऐसा भी कहा जाता है कि माँ सरस्वती का अपमान होता है। तो किताबें आप खुली ना छोड़ें, उसको आप बंद करके जाएं।
साथ ही साथ जहाँ पर भी बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं या फिर आप पढ़ाई कर रहे हैं, वहाँ की जो फसाड होगी या जो वॉल पेंट होगी, वॉल स्कीम होगी, उसको भी आप कोशिश करें कि हल्के कलर में रखें। हल्के ब्लू कलर बहुत अच्छे रहते हैं पढ़ाई के लिए, या फिर हल्के ग्रीन कलर या ऑलिव कलर भी बहुत अच्छा रहता है वहाँ की पेंट स्कीम के लिए। तो आप इस बात को भी आप ध्यान रख सकते हैं। ये मैंने आपको कुछ टिप दिया जो कि आपके बच्चों के पढ़ाई में बहुत अच्छा हेल्प कर सकता है। इसके अलावा अगर आपको और कुछ पूछना है तो आप ज़रूर कमेंट करके या फिर आप मुझसे डायरेक्टली कांटेक्ट करके आप पूछ सकते हैं। मैं ज़रूर आपको कुछ एडिशनल टिप देने की कोशिश करूँगा। आई होप ये अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो इसको शेयर करिए। श्री यंत्र जैसा मैंने बताया कि स्टडी टेबल पर रखें लाल कपड़े के ऊपर, वो बहुत अच्छा हेल्प करता है बच्चों को। इसके अलावा बच्चों को अगर पढ़ाई से रिलेटेड अगर आप चाहें तो रुद्राक्ष भी पहना सकते हैं, रुद्राक्ष दे सकते हैं, क्रिस्टल रुद्राक्ष के आप ब्रेसलेट दे, दे सकते हैं, वो भी उनको बहुत अच्छा फ़ायदा पहुँचाता है। आई होप ये अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो ज़रूर शेयर करिए। धन्यवाद।